दोस्तों, pista तो आप सभी ने ज़रूर खाया ही होगा और ये pista सबसे हेल्दी और स्वादिष्ट ड्राई फ्रूट्स में गिना जाता है और देखा जाए तो इसे स्नैक्स के तौर पर भी रखा जा सकता है। ये बहुत ही पौष्टिक होता है और इसे खाने के बहुत सारे फायदे भी होते हैं। लेकिन सवाल आता है कि ये pista आखिर बनता कैसे है और ये इतना महंगा क्यों होता है और इसे खरीदना आखिर बजट से बाहर क्यों हो जाता है और इसी वजह से दिवाली और शादी जैसे फंक्शन में गिफ्ट के तौर पर भी देखा जाता है। लेकिन ये इतना महंगा क्यों होता है? वैसे इसके पीछे कई कारण हैं जो इस स्पेशल ड्राई फ्रूट्स को महंगा बनाते हैं। दोस्तों, pista ki kheti ड्राई फ्रूट्स के रूप में की जाती है और ईरान को pista का जन्मदाता कहा जाता है और इसका पौधा अन्य पौधों के जैसे ही सामान्य रूप से विकास करता है और जो एक बार तैयार हो जाने के बाद कई सालों तक पैदावार देता रहता है और इसमें से निकलने वाला pista फल खाने में कई तरह से इस्तेमाल में लाया जाता है और इसके दानों में से तेल भी मिलता है। और भारत में राजस्थान राज्य की मिट्टी को pista ki kheti के लिए उपयुक्त माना जाता है। pista ki kheti के लिए खास क्लाइमेट कंडीशन की ज़रूरत होती है और इसी वजह से इसकी खेती बहुत ही सीमित क्षेत्रों में की जाती है और इसकी खेती के दौरान मौसम ना ही बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा। अगर ऐसा मौसम नहीं होता है तो इसकी पैदावार पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। मौसम बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडा होने से कई बार इसकी पैदावार ही नहीं हो पाती है। दोस्तों, pista के पेड़ मूल रूप से रेगिस्तानी पौधे हैं, तो इसे उगाने के लिए एकदम सही मौसम मध्य एशियाई देशों में ही होता है और जिस वजह से ज़्यादातर देशों को इसे इम्पोर्ट ही करना पड़ता है। pista के पेड़ लगाने के लिए अगर आपको एक बार सही मौसम और जगह मिल भी जाती है फिर भी इसका बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा, क्योंकि कम से कम पाँच सालों के बाद ही इसके पेड़ों से फल आने शुरू होते हैं। लेकिन शुरुआती सालों में इसके पेड़ों में फल उगने की मात्रा बहुत ही कम होती है और अच्छी खासी पैदावार के लिए आपको पंद्रह से बीस सालों का इंतजार करना होता है, क्योंकि तब कहीं जाकर ये अपने चरम पर आते हैं। और अपने पीक सीजन में pista का एक पेड़ एक साल में एवरेज बाईस किलो pista देता है। लेकिन दोस्तों, पंद्रह से बीस साल तक एक पेड़ को तैयार होने के बाद भी एक किसान के लिए इससे होने वाली उपज बहुत ही कम है। जब pista के पेड़ों में फल आ जाते हैं तो इसकी गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए इसे मशीन से नहीं बल्कि हाथों से ही छांटा जाता है और ये pista पेड़ों से पैकेजिंग मशीन तक ताज़ा रहे इसके लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरों को काम पर लगाया जाता है। यानी कि pista की फसल के लिए भारी मात्रा में मजदूरों की ज़रूरत पड़ती है। तो pista के महंगा होने का ये भी एक बड़ा कारण है। अच्छे फलों की तुरंत पहचान करने और उन्हें सही समूह में रखने के लिए किसानों को फलों की सही जानकारी होनी चाहिए। तो इस काम के लिए भी स्किल्ड मजदूरों की ज़रूरत पड़ती है और इन मजदूरों की मजदूरी आम मजदूरों से ज़्यादा होती है। ये सारी चीज़ें pista के दामों को आसमान पर ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ती हैं। दोस्तों, pista के महंगा होने का एक बड़ा कारण ये भी है कि pista के पेड़ हर साल पैदावार नहीं करते हैं। एक साल फल लगने के बाद इसके पेड़ अगले साल के लिए अपना न्यूट्रिशन बचा कर रखते हैं और जिस वजह से दूसरे साल में इन पेड़ों पर ना के बराबर फल लगते हैं।
यानी कि पिस्ता के पेड़ एक साल के अंतराल के बाद पैदावार करते हैं, जिससे इनकी डिमांड के अनुसार पैदावार नहीं हो पाती है। इन सब के अलावा इन पेड़ों को कीड़े मकोड़ों और दूसरे नुकसान से बचाने के लिए कई तरह के उपाय करने पड़ते हैं और ये चीज़ें भी इसकी उपज की कीमत बढ़ा देती हैं। तो इन सभी कारणों की वजह से ये पिस्ता इतना ज़्यादा महंगा हो जाता है। दोस्तों, ये पिस्ता एक ड्राई फ्रूट है और अगर आप इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपकी बॉडी को ढेरों फायदे मिलते हैं। ये हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से बचाने के साथ साथ हमारे दिल को स्वस्थ रखने के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसमें fibre, carbohydrate, amino acid, vitamin A, C, B six, D और ई, मैग्नीज, फोलेट, कैल्शियम और प्रोटीन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। और बाकी ड्राई फ्रूट्स की तुलना में इसमें फैट और कैलोरी काफ़ी कम होती है। इसे खाने से हमारी याददाश्त अच्छी होती है, साथ ही हमारी दिल की सेहत के लिए भी अच्छा होता है। और कई रिसर्च के अनुसार पिस्ता खाने से कैंसर का जोखिम भी कम होता है, क्योंकि पिस्ता में कैंसर रोधी तत्व पाए जाते हैं और जो कैंसर को रोकने में मददगार होते हैं। तो ऐसे में कैंसर से बचाव के लिए भी पिस्ता का सेवन काफ़ी अच्छा होता है। पिस्ता में विटामिन डी और कैल्शियम होता है और ये दोनों ही चीज़ें हमारी हड्डियों के लिए काफ़ी अच्छी होती है और ये हमारी आंखों की सेहत के लिए भी अच्छा होता है। दोस्तों, पिस्ता की तासीर गर्म होती है और इसलिए इसे सर्दी में खाना अच्छा माना जाता है। वैसे आपको पिस्ता कैसा लगता है और क्या आप पिस्ता खाते हैं, comment करके ज़रूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।